हाई फ्रेंड्स स्वागत है आपका रैंडम दुनिया टॉप 5 को टैनल पर आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ टॉप 5 मूस्ट रेर आई कलर चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना बुले आपकी आँखों का रंग कई जीन द्वारग में रहारित किया जाता है जो आपकी आईरिस में मैनलिन उत्पादन को नियंत्रन करता है मैनलिन लाइट को एब्सॉब करता है जब कोई वस्तू लाइट को एब्सॉब करती है तो वो काली दिखाई देती है लेकिन जब light को absorb नहीं करती तब वो reflect हो जाती है आपकी आँख से reflected light color spectrum में नीले भाग से होता है Brown eyes दुनिया भर में 55 से 90 प्रतिशत लोग आँखे brown होती है Brown सबसे आम आँखों का रण यहरे brown रंग की आँखे एफरीका, एशिया और दक्षिनपूर्व एशिया में सबसे आँख हल्के भूरे रंग की आँख पस्चिम एशिया, अमेरिका और यूरोप में पाई जाती है नीले रंग की आँखे दुनिया भर में 8 से 10 पतिशत लोगों की आँखे नीली होती है नीले आँखे यूरोप में सबसे आम है, थास कर स्कैंडीविया में नीले आँखों वाले लोगों में एक जनेटिक मूटेशन होता है जिसके तारण आँखे कम मेलिलिन उत्पादन करती है ये मूटेशन पहली बार यूरोप में रहने वाले व्यक्ति में लगभग 10,000 साल पहले देखी गई वह व्यक्ति आज भी नीले आँखों वाले लोगों का एक समान्य पूल रज़ है हरी आँखे लगभग 2% लोगों की आँखे हरी होती है हरी आँखे मध्यम और पश्चिम यूरोप में सबसे आम है हरी आँखे वाले लगभग 60% लोग, सेल, टिक और जर्मनी बंच की है हरी आँखों वाले व्यक्ति के आईरिस में लिपुक्रूम नामक सब्स्टेंस होता है और केवल थोड़ा सा मेनलिन होता है हेजल आईज लगभग 5% लोग की आँखें भूरी होती है तुंदली आँखे असमान्य हैं लेकिन दुनिया भर में पाई जा सकती है खास कर यूरोप और सयूप्त राज अमेरिकां हेजल हलके या पीले भूरे रंके होती है जिसके बीच में सुनहरे, हरे और भूरे रंग के धब्बे होती है जिसमें सोने, हरे या भूरे रंके धब्बे नहीं होते है एंबर आँखे फट्टो मचलियों और पक्षियों में पाए जाते हैं ग्रे आँखे ग्रे आँखे एक प्रतिशत से भी कम लोगों की आँखे हैं ग्रे आँखे उतरी और पूर्वी यूरोप में सबसे आम हैं वैग्यानिकों का मानना है कि ग्रे आखें में नीले आखों की तुल्ला में कम मैनलिन होता है। ग्रे आखें अलग तरह से प्रकाज बिखेरती हैं इसके कारण वे ग्रे दिखाई देती है। हेट्रोक्रोमिया, यदि आपको हेट्रोक्रोमिया है, तो आपके सभी या आपके एक आईरिस का हिस्सा दूसरे की तुल्ला में एक अलद रंगपा होता है, यह स्थिती एक प्रतिशत से भी कम लोगों में दिखाई देखती है, लेकिन यह अक्सर उत्तो में देखी जाती है, प्रोकोमिया होने का कारण आख में चोड या आखों के वितास के दोरान समस्या या चिकित्सा स्थिति हो सकती है तो ये था आज के लिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर